अभी अभी आप सभी के लिए बड़ी खबर। जी हां दोस्तों, अब आपको बैंक पर पैसे निकालने नहीं जाना पड़ेगा। सरकार की इस योजना से घर बैठे पैसे निकाल सकेंगे। क्या है पूरी डिटेल जानेंगे इस वीडियो में। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, अगर आप बिहार से हैं तो आपके लिए बेहद बड़ी खुशखबरी। जी हां दोस्तों, सत्तर हजार से अधिक परिवारों के खातों में दो दो हजार रुपए की राशि भेजेगी बिहार सरकार। कोरोना महामारी को लेकर बिहार सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। बिहार सरकार ने दो दो हजार रुपए की राशि गरीबों, मजदूरों, विधवाओं और दिव्यांगों के खाते में भेजने का ऐलान किया है। जानेंगे किस किस के खाते में आएंगे पैसे, तो वीडियो के साथ बने रहिए। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, हीरो की स्कूटरी पर पंद्रह हजार और बाइक पर दस हजार की बम्पर छूट, ऑनलाइन खरीदने का है मौका। साथ ही अगली बड़ी खबर में हम जानेंगे महंगाई को लेकर एक बड़ी खबर निकल के आ रही है। और अगर आप एक फैक्ट्री में काम करते हैं या नौकरी करते हैं कहीं भी, तो आपके लिए बेहद बड़ी खबर निकल के आ रही है। जानेंगे एक एक करके विस्तार से। तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, आप किस तरह से कोरोना से बचाव कर रहे हैं हमें कमेंट करके जरूर बताइए। पहली बड़ी खबर, लॉकडाउन में सत्तर हजार से अधिक परिवारों के खातों में दो दो हजार रुपए की राशि भेजेगी बिहार सरकार। जी हां, आपको बता दें कि कभी शराब के कारोबार से जूझकर परिवार का जीविकोपार्जन करने वाले लोगों को भी बिहार ग्रामीण विकास विभाग की ओर से लॉकडाउन की स्थिति में आर्थिक मदद पहुंचाई जाएगी। विभाग सतत जीविकोपार्जन योजना के तहत पूर्वी में देसी शराब, ताड़ी व्यवसाय आदि से जूझे चिन्हित सत्तर हजार परिवारों को इसका लाभ पहुँचाया जाएगा। ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार ने इसके बारे में जानकारी दी है। ग्रामीण विकास मंत्री ने कहा कि अब तक राज्य में चिन्हित इन परिवारों को रोजगार एवं आजीविका आवर्धन के लिए प्रारंभिक पंजीकृत आवश्यकता देखते हुए उनतालीस हजार दो सौ चालीस परिवारों को राशि हस्तांतरित की जा चुकी है। वे अपना व्यवसाय आरंभ कर आजीविका चला रहे हैं। लॉकडाउन की स्थिति में उनकी आजीविका पर भी असर पड़ा है, इसलिए सरकार ने प्रत्येक चिन्हित गरीब परिवारों को दो दो हजार रूपए देने का निर्णय लिया है। अब तक पच्चीस हजार से अधिक परिवारों को सहायता उपलब्ध कराते हुए लगभग पाँच करोड़ रुपए वितरित किए जा चुके हैं। इन जिलों को मिलेगा लाभ। जी हां, आपको बता दें कि विभिन्न जिलों में सतत जीविकोपार्जन योजना से गरीबों को भोजन की व्यवस्था के लिए राशि वितरित की जा रही है। इसके लिए विभाग की ओर से जिलावार परिवारों को चिन्हित करने का काम भी लिया गया है। अब तक सर्वाधिक मुजफ्फरपुर जिले में चार हजार दो सौ अड़तीस, दरभंगा में चार हजार एक सौ तीस, कटिहार में तीन हजार आठ सौ सत्रह और मधुबनी में तीन हजार सात सौ पचास, गया में दो हजार छह सौ तेरह, वैशाली में दो हजार तीन सौ सतहत्तर, पूर्णिया में दो हजार एक सौ तिरपन, सीतामढ़ी में दो हजार एक सौ उनचास, Madhepur में दो हजार इकतीस तथा पटना में दो हजार एक सौ छब्बीस परिवार हैं। फिलहाल आवश्यकता अनुसार इन जिलों में चिन्हित परिवारों में से वन थर्ड से अधिक परिवारों को सहायता राशि उपलब्ध करा दी गई है। अब तक दरभंगा जिले में दो हजार एक सौ इकसठ, मधुबनी में एक हजार तीन सौ चौबीस, गया में एक हजार दो सौ सैंतीस, कटिहार में एक हजार एक सौ छियालीस, सीतामढ़ी में एक हजार एक सौ छियालीस, वैशाली में एक हजार अट्ठानवे तथा मुजफ्फरपुर में एक हजार तिहत्तर व मुंगेर में एक हजार दो परिवार शामिल हैं। इस योजना के तहत कम परिवारों को सहायता उपलब्ध होने वाले जिलों में अरिया एक सौ पचास, जमुई दो सौ दो, भोजपुर दो सौ पंद्रह तथा सुपौल में दो सौ दो, सारण में दो सौ अठारह, खड़िया में दो सौ बत्तीस तथा भागलपुर में दो सौ चौसठ परिवार शामिल हैं। ग्रामीण विकास मंत्री ने कहा कि जीविका के माध्यम से जाबाद देह पदाधिकारियों को यह निर्देश दिया गया है कि संकट की इस घड़ी में सभी ग्रामीण निर्धन परिवारों की आजीविका के लिए सतत प्रयासरत रहें। सभी चिन्हित परिवारों को योजना का लाभ मिले। अगली बड़ी खबर, लॉकडाउन में अब पैसे के लिए ना आए बैंक, ए टी एम आएगा आपके घर। जी हां, आपको बता दें कि लॉकडाउन में सरकारी योजनाओं के लाभार्थियों को पैसे लेने के लिए अब बैंक नहीं आना पड़ेगा, वे गांव में ही रहकर माइक्रो ए टी एम से पैसा निकाल सकेंगे। इसके लिए गांव में डाक विभाग की इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक पाँच सौ दस माइक्रो ए टी एम की व्यवस्था की गई है। अब ये माइक्रो ए टी एम आपके घर सीधे पहुंचेंगे। लॉकडाउन में सरकार की विभिन्न जन कल्याणकारी योजनाओं के तहत लाभार्थियों को उनके खाते में पैसे ट्रांसफर किए गए हैं। पैसा निकालने के लिए बैंकों में भीड़ बढ़ जा रही है। बैंकों पर बढ़ती भीड़ को देखते हुए गांव में ही माइक्रो ए टी एम के माध्यम से भुगतान की व्यवस्था शुरू की जा रही है। जिलाधिकारी नागेंद्र प्रसाद सिंह ने बताया कि सरकारी योजनाओं के लाभार्थियों को बैंक आने की आवश्यकता नहीं है। किसी भी बैंक में खाते होने पर भी भारतीय डाक विभाग में माइक्रो ए टी एम से आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम से भुगतान किया जाएगा। लाभार्थी को केवल मशीन पर अंगूठा लगाना पड़ेगा, साथ ही आधार नंबर देना पड़ेगा। माइक्रो ए टी एम द्वारा मौके पर ही भुगतान कर दिया जाएगा। इस व्यवस्था के संचालन के लिए राजस्व ग्रामवार सचिव एवं माइक्रो ए टी एम सेवा प्रदाता की ड्यूटी लगाई गई है। प्रत्येक आठ राजस्व गांव पर एक सेवा प्रदाता माइक्रो ए टी एम की व्यवस्था करते हुए स्थान निर्धारित कर दिए गए हैं। अगली बड़ी खबर, हीरो की स्कूटरी पर पंद्रह हजार और बाइक पर दस हजार की बम्पर छूट, आज ही खरीदें। जी हां, आपको बता दें कि दुनिया की सबसे बड़ी दोपहिया वाहन निर्माता कंपनी हीरो मोटोकॉर्प इस समय भारत में बी एस फोर स्कूटरी बाइकों पर बम्पर डिस्काउंट ऑफर कर रही है। दरअसल देश भर में एक अप्रैल से नए बी एस सिक्स मानक को लागू हो गया है। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने ऑटो इंडस्ट्रीज को राहत देते हुए लॉकडाउन खत्म होने के दस दिन बाद तक बी एस फोर वाहनों की बिक्री करने की छूट दी है।
ऐसे में जिन कंपनियों के पास ज्यादा इन्वेंट्री है वह कंपनियां अच्छी खासी ऑफर देकर ग्राहकों को ऑनलाइन बुकिंग की सलाह दे रही हैं। Hero two wheeler company B S four bike पर दस हजार रूपए तक की छूट दे रही है, जबकि स्कूटर पर पंद्रह हजार रूपए तक का डिस्काउंट मिल रहा है। कंपनी के मुताबिक यह छूट फिलहाल ऑनलाइन बुकिंग पर उपलब्ध है, क्योंकि शोरूम लॉकडाउन की वजह से बंद है। हीरो मोटोकॉर्प का कहना है कि उसके पास फिलहाल करीब डेढ़ lakh B S four two wheeler stock है, जिसकी कीमत करीब छह हजार करोड़ रुपए के आसपास है। इकोनॉमिक्स टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक इन स्टॉक्स में कुछ उन देशों में निर्यात किए जाएंगे जहां बी एस फोर वाहनों की बिक्री बैन नहीं है। वहीं federation of automobiles dealers association का कहना है कि भारत में करीब सात lakh B S four two wheeler dealers के पास पड़े हैं, जिसकी वैल्यू करीब तीन हजार आठ सौ पचास करोड़ रुपए है। फेडरेशन की माने तो इसमें से एक दशमलव पांच lakh B S four two wheeler बिक चुके हैं, लेकिन लॉकडाउन की वजह से उसका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया है। दरअसल आपको बता दें कि कोरोना वायरस के चलते टू व्हीलर निर्माता कंपनी हीरो मोटोकॉर्प ने अपने प्लेटों को चौदह अप्रैल तक बंद रखने का फैसला किया है। कंपनी ने पहले इकतीस मार्च दो हज़ार बीस तक विनिर्माण कार्यों को स्थगित करने की घोषणा की थी। ऐसे में अगर आप सस्ती बाइक या स्कूटरी खरीदना चाहते हैं तो ऑनलाइन खरीद सकते हैं, आपको बम्पर डिस्काउंट मिल रहा है। अगली बड़ी खबर, खाने पीने की चीजों के दाम घटने से चार महीने के निचले स्तर पर रही महंगाई दर, मार्च में पाँच दशमलव नौ एक फीसदी रही मुद्रास्फीति। जी हां, आपको बता दें कि खाने पीने का सामान कुछ सस्ता होने से खुदरा मुद्रास्फीति मार्च महीने में इससे पिछले माह के मुकाबले कम होकर पाँच दशमलव नौ एक प्रतिशत पर आ गया है। यह चार महीने की सबसे कम महंगाई दर है। सोमवार को जारी सरकारी आंकड़ों के अनुसार उपभोक्ता मूल्य सूचकांक आधारित मुद्रास्फीति फरवरी दो हज़ार बीस में छह दशमलव पाँच आठ प्रतिशत और पिछले साल मार्च में दो दशमलव आठ छह प्रतिशत पर थी। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के आंकड़ों के अनुसार खाद्य वस्तुओं की महंगाई दर इस साल मार्च में आठ दशमलव सात छह प्रतिशत पर रही, जो इससे पिछले महीने दस दशमलव आठ एक प्रतिशत पर थी। रिजर्व बैंक मौद्रिक नीति समीक्षा पर विचार करते समय खुदरा महंगाई दर पर मुख्य रूप से गौर करता है। सरकार ने केंद्रीय बैंक को मुद्रास्फीति अधिकतम दो प्रतिशत घटबढ़ के साथ चार प्रतिशत के दायरे में रखने का लक्ष्य दिया है। अगली बड़ी खबर, मोदी सरकार का बड़ा कदम, कुछ शर्तों के साथ पंद्रह प्रकार के उद्योगों को काम शुरू करने की मंजूरी। जी हां, आपको बता दें कि जे एन एन मुख्यमंत्रियों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में जानवी जहानवी के नए मंत्र के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को जो संकेत दिया था, सरकार ने उस दिशा में कदम बढ़ा दिया है। चौदह अप्रैल तक के लिए घोषित देशव्यापी लॉकडाउन को खत्म होने से पहले ही सरकार ने उद्योगों के पहिए चलाने की मंजूरी देना शुरू कर दिया है। कोरोना के बढ़ते खतरे के बीच जहां पूरे देश में राय है कि लॉकडाउन बढ़ाना चाहिए। वहीं अर्थव्यवस्था पर इसके असर को देखते हुए जमा पड़े औद्योगिक पहियों को धीरे धीरे चलाने का मत भी बना रहा है। दरअसल आपको बता दें कि एक दिन पहले कुछ मुख्यमंत्रियों ने जरूरी शर्तों के साथ चुनिंदा उद्योगों को लॉकडाउन से बाहर लाने की बात कही थी। केंद्रीय मंत्रियों की ओर से भी प्रधानमंत्री को सुझाव दिया गया है कि उद्योगों को आंशिक रूप से लॉकडाउन में छूट मिलनी चाहिए। इन सभी विचारों को देखते हुए और संबंधित विभागों की राय पर सरकार ने पंद्रह तरह के उद्योगों को न्यूनतम कर्मचारियों के साथ एक सिस्टम में काम शुरू करने की अनुमति दे दी है। गौरतलब है कि एक दिन पहले ही प्रधानमंत्री ने मुख्यमंत्रियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में जान भी जहान भी का नया मंत्र दिया है। यह इसलिए खास है क्योंकि इससे पहले जब उन्होंने लॉकडाउन की घोषणा की थी तो साफ कहा था कि जान है तो जहान है। केंद्रीय मंत्रियों की राय भी कुछ इसी तरह की तर्ज पर आई है। दरअसल कुछ दिन पहले ही कैबिनेट के सहयोगियों के साथ बैठक में प्रधानमंत्री ने कहा था कि वे इसकी समीक्षा करें कि कैसे धीरे धीरे लॉकडाउन से बाहर आया जा सकता है। उन्होंने इस दौरान शुरू किए जा सकने वाली औद्योगिक गतिविधियों की पहचान करने को भी कहा था। कैबिनेट के मंत्रियों की ओर से सुझाव आया था कि सड़क निर्माण, आवश्यक वस्तुओं का निर्माण से जुड़े उद्योगों को पहले चरण में उत्पाद शुरू करने की इजाजत दी जा सकती है। अगर कोई उद्योग कोरोना प्रसार से बचते हुए औद्योगिक गतिविधि को शुरू करने का ब्लू प्रिंट देता है तो उसे भी मंजूरी दी जा सकती है, लेकिन उसे यह बताना होगा कि बीमारी से बचने और किसी संक्रमण की स्थिति में इलाज के लिए क्या प्रबंध है। आइए जानते हैं कौन कौन से उद्योगों को मिली मंजूरी। इस्पात और फेरस एलॉय मिल, इसके अलावा optic fibre cable compressor and condenser इकाइयां, पावर लूम पल्प और कागज इकाइयां, उर्वरक, पेंट, प्लास्टिक वाहन इकाइयां, रत्न और आभूषण तथा सेज या निर्यातक से जुड़ी कंपनियों को काम करने की अनुमति मिली है। इसके अलावा ट्रांसफार्मर एवं circuit vehicle, telecom equipment component और खाद्य एवं पेय पदार्थों से जुड़े उद्योग भी काम कर सकते हैं।